Ganesh Chaturthi आने वाली है। देश भर में गणपति बप्पा के जन्मोत्सव की धूम है। अब स्क्रीन पर आप ये जो वीडियो देख रहे हैं इस पर जरा ध्यान दीजिए। आप सोचेंगे कि गणपति बप्पा की मूर्तियों को पेंट करता ये शख्स कोई कलाकार होगा, लेकिन ये सच नहीं है। दरअसल ये एक जेल का कैदी है जो पिछले 3 साल से सजा काट रहा है और ये नज़ारा भी एक जेल का ही है। है ना हैरानी की बात। ये खबर मध्य प्रदेश के जबलपुर की है। यहाँ नेताजी Subhas Chandra Bose Central Jail है। चार दीवारी में बंद कैदी गणेश जी की इको फ्रेंडली मूर्ति बना रहे हैं। यहाँ छोटी से लेकर बड़ी मूर्ति तैयार की जा रही है, जिसमें 300 छोटी मूर्तियाँ और 3 बड़ी मूर्तियाँ शामिल हैं। इसमें से 2 सेंट्रल जेल में रखी जाएंगी, जबकि एक गणेश जी की मूर्ति जज कॉलोनी रांझी के ऑर्डर पर बनाई जा रही है। जेल परिसर के अंदर तैयार हो रही करीब 300 छोटी मूर्तियों को बेचा जाएगा। इसके लिए जेल परिसर में ही स्टॉल लगाए जाएंगे और आम नागरिक मूर्तियों को आसानी से खरीद सकेंगे। इन मूर्तियों की कीमत 101 रुपए से लेकर 501 रुपए तक है। ये पैसे Jail fund में भेजे जाएंगे। खास बात ये भी है कि जो 10 कैदी मूर्ति बना रहे हैं उनकी सजा को 4 से 5 दिन तक कम कर दिया जाएगा। जेल सुपरिटेंडेंट अखिलेश तोमर का इस पर क्या कहना है, अब आप ये सुनिए।
यहाँ पर गणेश जी की मूर्ति भी बनाई जाती है और जैसे जो तीज त्यौहार होता है उस हिसाब से सारी कार्रवाई चलती है। दीपक भी बनाते हैं, गणेश जी की मूर्ति बनाते हैं, दुर्गा जी की मूर्ति बनती है। अब चूँकि गणेश पर्व आने वाला है इसलिए गणेश जी की मूर्ति बनाई जा रही है। यह कुशल बंदी है और ये काफ़ी समय से बंदी बनाते रहे हैं। हर तरह की गणेश जी की मूर्तियाँ अंदर तो बनाते ही हैं पूजा के लिए एक बड़ी मूर्ति, इसके अलावा एक छोटी मूर्ति भी बनाते हैं 1 फुट की या उसके हाफ, और इनको विक्रय के लिए बाहर भी रखते हैं। प्राय हमारे पास में बाहर जुडिशरी कॉलोनी या दूसरी जगह का कुछ ऑर्डर प्राप्त होते हैं तो उसको भी हम तैयार करते हैं। तो ये सारे बंदी हैं जो मुख्य कलाकार हैं, इनके हाथों में कलाकारी है और इन बंदियों को ये अच्छा काम करते हैं तो हम इनको माफ़ी भी देते
सर, ये मूर्ति बनाने का जो मटेरियल रहता है, सामग्री कहाँ से लाते हैं? और
हैं। ये मिट्टी थोड़ा बाहर से लाते हैं, तालाब से भी लाते हैं, और जहाँ पे ये मिट्टी मिलती है जो दूसरी जगह से एक निश्चित जगह है वहाँ से ये मिट्टी लाते हैं और उस मिट्टी के आधार पर इसको तैयार करते हैं।
सर, माफी का भी कुछ प्रावधान सर?
माफ़ी का मैं यही बताना चाह रहा कि ये चूँकि बंदी कलाकार हैं तो कलाकार कल्चर कुशलता उनके आधार पर इन बंदियों को माफ़ी देने का भी प्रावधान है। तो इनको लगभग 4 या 5 दिवस की माफ़ी जेल अधीक्षक के माध्यम से दी जाती है, जिससे उनमें प्रोत्साहन हो और वो जल्दी से जल्दी उसको माफी का लाभ लेकर के रिहा हो सके।
सर, किसी भी नागरिक को मूर्ति लेना है तो किस तरीके से वो मूर्ति ले सकता है, क्या मटेरियल?
ये मूर्ति हम बाहर जो हमारा एक आउटलेट है वहाँ पे जब ये तैयार हो जाती है तो त्योहार से 2-3 दिन पहले हम रखते हैं और वहाँ से खरीद सकते हैं।
गणपति बप्पा की मूर्ति बनाने के लिए मिट्टी, तुलसी, लकड़ी, चारे और गोबर का इस्तेमाल किया जा रहा है। वहीं चौक मिट्टी को मार्केट से लाया गया। कलर इको फ्रेंडली है, जिससे एनवायरनमेंट को कोई नुकसान नहीं होगा। जेल में बंद कैदी का इस पर क्या कहना है, आइए आपको सुनाते हैं।
ये बताइए कि क्या इस बार बना रहे हैं और कितनी मूर्तियां बनाई जा रही हैं?
जेल प्रशासन ने हम लोगों को 300 मूर्ति का टारगेट दिया था, तो 300 मूर्ति हम लोग बना रहे हैं, जिनमें से जो घरों में रखी जाती है छोटी छोटी प्रतिमाएं, मिट्टी, तुलसी और अपने गोबर को मिक्स करके मिट्टी को तैयार किया जाता है, जो पानी में आसानी से घुल जाती है और पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं होता।
हम्म, हम्म। कितनी मूर्तियां बड़ी हैं और छोटी कितनी हैं?
दो मूर्तियां बड़ी है जो खंड के लिए बनी है जेल के, और एक मूर्ति अभी बनना है जो मजिस्ट्रेट कॉलोनी की मूर्ति रहती है रांझी की, हर साल बनती है, तो वो बनाना है।
हम्म,
ये बताइए कि इसको तैयार कैसे करते, कहाँ से मिट्टी लाते हैं?
मिट्टी हम अपने जेल ही की इस्तेमाल करते हैं और जो एक मिट्टी होती है चौक मिट्टी बोला जाता है, तो वो अपन मार्केट से खरीद लेते हैं।
कितने साल से आप यहाँ पर हो मूर्ति के?
मैं 2019 से हूँ।
कितने लोगों की टीम है जो तैयार करती है?
हमारी 10 लोगों की टीम है, जिनमें एक प्रॉपर कारीगर मूर्तिकार है जो बरगी क्षेत्र का है।
कलर वगैरह कैसे करते हैं?
कलर जो पानी में आसानी से घुल जाए और नर्मदा को कोई नुकसान ना हो, इस तरीके का कलर हम लोग उपयोग करते हैं।
आप जेल में कब से हो?
मैं 2019 से जेल में।
अगर आपके आसपास भी Ganesh Chaturthi पर कुछ अतरंगी हो रहा है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियोस के लिए देखते रहें local18।